हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Gk Classes 1972 और इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं Bihar assistant professor court case update. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आप देखिए, सूबे के विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसरों की नियुक्ति पर हाई कोर्ट में फैसला सुरक्षित, इंटरव्यू शुरू करने या विज्ञापन रद्द करने की अपील पर आएगा फैसला। तो दोस्तों, आपको पता ही है कि 21 सितंबर 2020 को Bihar राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग के द्वारा बावन विषयों के अंदर कुल चार हज़ार छह सौ अड़तीस पदों के लिए भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था। लेकिन ये भर्ती जो है वो Patna high court के अंदर फिलहाल विचाराधीन है और कोर्ट के अंदर इसको लेकर के बहुत सारी रिट याचिकाएं दायर कर रखी है। सबसे फेमस जो टाइटल है वो है डॉक्टर आमोद प्रबोधी बनाम राज्य सरकार। भर्ती को लेकर के रिट याचिका दायर करने का जो प्रमुख कारण है वो आरक्षण के रोस्टर पर आपत्ति करना है कि इस भर्ती विज्ञापन में आरक्षित पदों के लिए 50% से अधिक आरक्षण का प्रावधान किया गया था। उस वजह से जो है हाईकोर्ट के अंदर रिट याचिकाएं दायर की गई हैं। Patna high court ने 50% से अधिक आरक्षण देने के कारण राज्य के 12 विश्वविद्यालयों में होने वाली Assistant professor की बहाली के लिए जारी विज्ञापन को रद्द कर दिया था। कोर्ट ने नए सिरे से विज्ञापन निकाल करके आरक्षण प्रावधानों के अनुसार नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू करने का आदेश Bihar राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग को दिया था। इसके बाद में करीब 10 महीने के बाद में फरवरी के अंदर हाई कोर्ट के अंदर दोबारा इस पर सुनवाई हुई और हाई कोर्ट ने इस बहाली की प्रक्रिया को शुरू करने का जो आदेश है वो प्रदान किया। अब आप एक बार पहले ये न्यूज़ देखिए, उसके बाद में मैं आपको जो है विज्ञापित पदों का रोस्टर दिखाऊंगा और उसके बाद में जो संशोधित रोस्टर है वो भी आपको जो है दिखाऊंगा। पहले आप ये न्यूज़ देखिए। विश्वविद्यालय सेवा आयोग से सूबे के विश्वविद्यालयों में Assistant professor की बहाली के लिए इंटरव्यू फिर शुरू होगा या बहाली का विज्ञापन रद्द होगा, इस पर हाईकोर्ट जल्द फैसला सुनाएगा। अंतिम बार गुरुवार को हुई सुनवाई के बाद कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। कोर्ट ने अभी फैसले की अंतिम तिथि जो है वो तय नहीं की है, लेकिन डॉक्टर आमोद प्रबोधी बनाम राज्य सरकार के इस केस में अब फैसले का इंतजार खत्म होने वाला है। बहाली के लिए आवेदक आमोद प्रबोधी ने आरक्षण के रोस्टर पर आपत्ति कर कोर्ट में याचिका दी थी, जिस पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने फरवरी 2023 में इंटरव्यू पर रोक लगाते हुए राज्य सरकार को रोस्टर का फिर से अध्ययन करने को कहा था। तो उसके पश्चात राज्य सरकार के द्वारा हाई कोर्ट में प्रार्थना की गई और संशोधित जो रोस्टर है वो जो है हाई कोर्ट के सामने प्रस्तुत किया गया। तो उसके बाद में हाई कोर्ट ने पुनः जो है और Bihar राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग को ये बहाली की प्रक्रिया जो है वो शुरू करने का आदेश प्रदान किया था। ठीक है, तो सबसे पहले आप देखिए जो विज्ञापन के दौरान पदों का रोस्टर जारी किया गया था वो रोस्टर ये आप देखिए, कुल विज्ञापित पद जो थे वो 4638 थे और ये पदों का रोस्टर जो है आपके सामने दिया गया है। इसमें यूआर कैटेगरी के लिए यानी सामान्य कैटेगरी के लिए 1223 पद थे, एससी के लिए ग्यारह सौ सत्तासी पद थे, एसटी के लिए 141 पद थे और बीसी यानी बैकवर्ड क्लास पिछड़ा वर्ग के लिए तीन सौ चौवालीस पद थे और ईबीसी, ईबीसी का मतलब अत्यंत पिछड़ा वर्ग, उसके लिए 1227 पद थे और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए यानी आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 309 पद थे और डब्ल्यूबीसी यानी पिछड़े वर्ग की जो महिलाएं हैं उनके लिए 207 पद आरक्षित थे। ठीक है, तो इसके अंदर जो बैकलॉग था वो 1019 पद थे और वर्तमान पदों की जो रिक्त संख्या थी वो 3619 थी। इस प्रकार से 4638 पदों के लिए भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया था। लेकिन जब बाद में हाईकोर्ट ने इस भर्ती विज्ञापन के ऊपर रोक लगाई, उसके पश्चात Bihar राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग के द्वारा इस भर्ती का जो संशोधित रोस्टर है वो जारी किया गया था। तो इसमें आप देख सकते हैं संशोधित जो रोस्टर है वो 4108 पदों के लिए जारी किया गया था, जिसमें एससी के लिए सीटें जो हैं वो हैं तेरह सौ अड़सठ, एससी के लिए हैं 820, एसटी के लिए हैं 113, बीसी के लिए 414, ईबीसी के 211, ईडब्ल्यूएस के लिए 350 और डब्ल्यूबीसी के लिए 127। इस प्रकार से ये 4108 पदों के लिए संशोधित रोस्टर जो है वो जारी किया गया है, जिसमें बैकलॉग के 755 पद हैं और वर्तमान पदों की जो रिक्तियां हैं वो 3353 है। ठीक है, अब ये जो Bihar राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग के द्वारा जो पदों का संशोधित रोस्टर जारी किया गया है, इसके बाद भी तीन नए जो रिट याचिकाएं हैं वो Patna high court के अंदर दायर की गई हैं। वो तीन रिट याचिकाएं किन आधारों पर दायर की गई हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। उससे पहले आप देखिए कि Bihar के अंदर जो सरकारी सेवाएं हैं उसके अंदर पदों का आरक्षण जो है उसकी क्या स्थिति है। तो ये आप देखिए Bihar में सरकारी सेवाओं में आरक्षण, तो इसमें Bihar के अंदर एससी के लिए 16% सीटें जो है वो रिजर्व होती है सरकारी सेवा में, एसटी के लिए 1% सीट जो वो रिजर्व होती है, ईबीसी के लिए 18% सीट जो वो रिजर्व होती है, बीसी के लिए 12% आरक्षण का प्रावधान है और डब्ल्यूबीसी के लिए 3% आरक्षण का प्रावधान है। इस प्रकार से टोटल जो आरक्षण है वो 50% होता है। ठीक है, बाकी ईडब्ल्यूएस के लिए यानी आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10% आरक्षण जो होता है वो अलग होता है। तो ये जो है 50% आरक्षण का इसके अंदर प्रावधान किया गया है। लेकिन ये जो विज्ञापन जारी किया गया था उसके अंदर नियमानुसार यूआर यानी सामान्य वर्ग के लिए दो हजार तीन पद होने चाहिए थे, लेकिन इस विज्ञापन के अंदर सामान्य श्रेणी के लिए बारह सौ तेईस पद ही रखे गए थे, जिसकी वजह से आरक्षण का जो प्रतिशत हो गया था वो पचास प्रतिशत से अधिक हो गया था। अब इसके बाद में आप आगे की न्यूज़ देखिए, फिर मैं आपको बताऊंगा तीन नई जो रिट याचिकाएं दायर की गई हैं वो क्या हैं, किन आधारों पर दायर की गई हैं और उनकी वजह से क्या ये Assistant professor की नियुक्ति प्रक्रिया और भी पीछे जाएगी। या आप देखिए, राज्य सरकार ने संशोधित रोस्टर कोर्ट को उपलब्ध कराया था, जिसके बाद कोर्ट ने बहाली की अन्य प्रक्रियाएं शुरू करने को कहा था, जबकि इंटरव्यू पर सुनवाई जारी रखी थी। इस बीच कुछ और आवेदकों ने अलग-अलग याचिकाएं दाखिल कर दी थी, जिस पर कोर्ट में सुनवाई चल रही थी। डॉक्टर आमोद प्रबोधी ने बताया कि उनकी याचिका के बाद जब राज्य सरकार ने संशोधित रोस्टर तैयार कर कोर्ट को उपलब्ध कराया तो उसमें सामान्य कोटि व ओबीसी की रिक्तियां बढ़ गई। इसके बाद एक आवेदक ने उनके दावे का समर्थन करते हुए कोर्ट में याचिका दी। दो अन्य आवेदकों ने कोर्ट से अपील की थी कि देरी और विसंगति के कारण बहाली का विज्ञापन रद्द कर दिया जाए, जबकि एक आवेदक ने कोर्ट में याचिका दी थी कि संशोधित रोस्टर से उनकी कोटि में रिक्ति कम हो गई। कोर्ट इन बिंदुओं पर भी सुनवाई कर रहा था। तो ये दो नए मुद्दों को आधार बना करके और तीन रिट याचिकाएं दायर की गई। दो जो आवेदक थे उन्होंने इस आधार पर जो है इस भर्ती विज्ञापन को रद्द करने की मांग की कि चूंकि इस भर्ती के अंदर काफ़ी देरी हो गई है और बहुत सारी विसंगतियां हैं, इसलिए इस विज्ञापन को रद्द किया जाए और नए सिरे से जो है नया विज्ञापन जारी किया जाए। जबकि एक जो अन्य आवेदक था उसने संशोधित रोस्टर के कारण से उनकी कैटेगरी के जो रिक्त पद थे उनकी संख्या कम हो गई थी, इस वजह से हाई कोर्ट से प्रार्थना की कि इस बिंदु पर भी हाई कोर्ट जो है वो विचार करे। ये आपके सामने स्क्रीन पर विज्ञापित पदों का रोस्टर है और फिर संशोधित जो रोस्टर है, दोनों रोस्टर के अनुसार पदों की संख्या दी गई है। तो इसके अंदर देख सकते हैं आप, जो यूआर कैटेगरी है उसके अंदर पहले बारह सौ तेईस पद थे, अब ये जो है बढ़ करके तेरह सौ अड़सठ पद हो गए हैं। और बीसी कैटेगरी है इसके अंदर पहले तीन सौ चौवालीस पद थे जो बढ़ करके तीन सौ चौदह पद हो गए हैं। तो यूआर और बीसी के अंदर तो संशोधित रोस्टर के बाद में पदों की संख्या बढ़ गई है, जबकि कुछ कैटेगरी ऐसी हैं जिनके अंदर संशोधित रोस्टर के बाद में पदों की संख्या कम हो गई है। ये आप देखिए, एससी जो कैटेगरी है इसके अंदर पहले जो विज्ञापन था उसमें ग्यारह सौ सत्तासी पद थे, अब संशोधित रोस्टर के बाद में एससी के अंदर आठ सौ बीस पद हो गए हैं। इसी प्रकार से एसटी के अंदर जो है पहले एक सौ इकतालीस पद थे, अब संशोधित रोस्टर के बाद में एक सौ तेरह पद हो गए हैं। तो इन चीज़ों को आधार बना करके हाई कोर्ट के अंदर एक और रिट याचिका दायर की गई है और ये मांग की गई है कि चूंकि एससी एसटी ये जो कैटेगरी है इनके अंदर संशोधित रोस्टर के बाद में पदों की संख्या कम हो गई है, इसलिए कोर्ट इस बिंदु पर भी विचार करने के बाद में जो है अपना डिसीजन दे। ठीक है, तो अब जाहिर बात है कि इतना जल्दी जो है हाई कोर्ट के द्वारा इसका फैसला नहीं आएगा। यद्यपि Patna high court के द्वारा 4 अप्रैल को जो है सुनवाई की तारीख जो है वो तय की गई थी और इस दिन कोर्ट के द्वारा अपना फैसला जो है वो सुरक्षित रख लिया गया था, लेकिन अभी जो है नई रिट याचिकाएं दायर की गई हैं उनके कारण से हो सकता है कि इतना जल्दी फैसला नहीं आए और ये भर्ती का जो प्रक्रिया है उसके अंदर और विलंब हो जाए। तो ये थी आपके लिए Bihar राज्य विश्वविद्यालय सेवा आयोग assistant professor court case update. अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।